नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। Punjab के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दोबारा कांग्रेस में वापसी कर सकते हैं। हालांकि इसे लेकर आधिकारिक तौर पर ना तो कांग्रेस ने और ना ही अमरिंदर सिंह की तरफ से कुछ कहा गया है। कांग्रेस से अलग होकर सिंह ने अपनी पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस का गठन किया था। बाद में उन्होंने पार्टी का भाजपा में विलय कर दिया था। एक रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से कहा गया कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा लगातार सिंह के संपर्क में बनी हुई है। इतना ही नहीं, अटकलें हैं कि इस दौरान उनकी कांग्रेस में वापसी को लेकर बात हो रही है। सिंह पूर्व क्रिकेटर और पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष रहे नवजोत सिंह सिद्धू से तनातनी के बाद पार्टी से अलग हो गए थे। सिंह कांग्रेस में वापसी करेंगे या नहीं, यह अब साफ नहीं है। संभावनाएं जताई जा रही थी कि सिंह को भाजपा केंद्रीय मंत्री या राज्य के राज्यपाल का जिम्मा सौंप सकती है। हालांकि करीब एक साल बाद भी उन्हें लेकर भाजपा ने बड़ा फैसला नहीं लिया। सिंह के साथ पार्टी छोड़ने वाले नेताओं में सुनील जाखड़ का भी नाम शामिल था। सिद्धू से पहले जाखड़ ही पंजाब कांग्रेस की कमान संभाल रहे थे। उन्होंने मई 2022 में कांग्रेस को अलविदा कह दिया था। उन्होंने फेसबुक पर लाइव सेशन के दौरान इस्तीफे का ऐलान किया था। खास बात है कि इससे पहले कांग्रेस ने उन्हें शोकॉज नोटिस जारी किया था। इधर भाजपा ने उन्हें पंजाब में पार्टी की कप्तानी सौंपी थी। एक कार्यक्रम के दौरान सिंह ने कहा था कि राहुल को नेता के तौर पर विकसित होने की जरूरत है। बीते साल उन्होंने कहा था, मेरे पर पोते हैं तो वो मेरे सामने क्या है, वे मेरे बच्चों जैसे हैं। उनके पिता मेरे दोस्त जैसे थे, ऐसे में वो क्या हुए? केवल इसीलिए कि वह 50 के आसपास पहुंच गए हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि राहुल गांधी या प्रियंका गांधी आइंस्टीन हैं। साथ ही साथ में अन्य राजनेताओं की तरह साधारण नेता हैं। समय के साथ बढ़ना होगा, उन्हें समय के साथ अनुभव लेना होगा। यही मैं राहुल गांधी के बारे में बोलता था। अब यहाँ पर यह सवाल उठ रहा है, क्या लोकसभा चुनाव के साथ साथ 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव से पहले क्या कैप्टन अमरिंदर सिंह अपनी घर वापसी करते नजर आएंगे या नहीं? देखते रहिएगा SPN9news।